असलाम अलेकूम गुड बार्दिंग आज 2020 का पहला दिन है अब जाड़ी की तरह अब जाड़ी परीबी है अब जाड़ी जाएगी जाड़ी जाती है उसक्त तक्रीफते हो जाती है करके और स्यावस का सDR घ्रे रानल गुड़ी जो ढुड़ी है झाड़ी है ईक जाड़ी करता है कर दो कर दो कर दो CLA Volume कर दो कर दो, झा दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो यह स्नो ब्रश वहना जरूरी एक्ट एक्ट सेनो पढ़ टी जालो पेर साफ करने बड़ेगा पार्ट if I wait not because I want to not because I need to because I can I will and I will be I will आज यहां तीन तारीक से 50 जणवरी से अमेरिका में ंड्र एक्टिविटी में आप जब जाएंगे तो आपके पास कोविट का वैक्सिनुनलोडि है वैक्सीनिशन का मेडिसंत हैं जिस से आपका फुलू का होता है फुलू की भी मेमारी होती है उसके खिलाफ मज़ाहमत होती है तो मैंने खायर वैक्सिन पहले भी खायर लगवाता है पहले भी तो फ्लू वगरा की लगवाता था तो यह दोनों भी जो है नहीं है कोवर्ट की लगी हुए है तो झाल वी है यह है उती है बबस्ट प्रूम मात है तो कि अ कुछ भी एचित डिए लगवे तो की तो की लगवे हैं तो की की तोग प्रूम जगवे हैं प्रूम की आज न्यू येर की नाइट है सुबह निया साल है यहां पर टमप्रेचर बाहर जो है वह इस वक्त मैं आपको थोड़ा को अच्छा मोसम है अच्छा मोसम है और अभी जो कोविट का निया वेरियंट है ओमनी कौन इसके अवाले से काफी ज़्यादा तश्वीश यूनाइटी स्टेट के अंदर पाई जा रही है वो यह है कि दुबारा से जो कोविट के फ्री टेस्टिंग के सेंटर थे उनमें बहुत ज़्यादा रश है काफी ज़्यादा लोग कोविट के दुबारा टेस्टिस करवा रहे हैं और इसके लावा एक बड़ी एहम पेश्चरफ यह है कि यहाँ जतने स्कूल है वहाँ पे छे साल से ज्यादा उमर के जतने वच्चे हैं उनको कोविट का सेटिफिकेट वैक्सीनिशन का सेटिफिकेट होना बहुत जरूरी है कि उन्होंने दो कोविट वैक्सीन लगवाई हुई हैं और उसके बगएर वो स्कूलों में नहीं आ सकते और यह तीन जनर्वरी से जो है वो इंप्लिमेंट होने जा रहा है मैं इस वक्त जो जिस स्टेट में हूँ यह इरिनाइस स्टेट है और अभी दो दिन पहले मैं यहां पर इंडियाना की तरफ था तो जो है यहां पर भी जो तीन जनर्वरी से थोड़ा सा सिस्टम चेंज होना है तीन जनर्री से यह होना है कि जितने ही आप रेस्टूरेंट्स हैं, उनको दुबारा कहा है कि आपके डाइनिंग के लिए खाना कहने के लिए जो लोग यहां पे आएंगे बैडने के लिए बार्स में, उनके पास वैक्सिनेशन का सरटिफिएट होना चाहिए कि उनको आगव तो उसका भी आईसा इसा इंप्लिमेंट हो जाएगा फिलहल तो जो है वो वैक्सिनेशन का सेर्टिफिकेट रिकार्ड ही होना चाहिए जिसके ताहिए आफ यूएसे के अंदर दाखिल हो सकते हैं यूएसे से बाहर जा सकते हैं दालतलہ आपको और मुझे इस तरह की कोई भी बीमारी है किसी भी किसम की बीमारी है उसे महفوظ रखें बेशक बीमारी अल्ला की तरफ से याती है और अल्ला तला ही शफार देता है यहां पे हॉस्पिटल में जो ट्रीटमेंट होता है मरीजों का वो इंशोरंस के जरी होता है अगर आपकी इंशोरंस अगर आप कम कमाने वाले हैं 2000 डॉलर से कम कमाने वाले हैं फैमली है आपकी तीन मिंबर्स की तो फिर आपको जो है ना गौर्मेंट की इंशूरंस होती है कि आप फिर जाके आप गौर्मेंट की इंशूरंस पे इलाज करवा सकते हैं अगर आप थो तीन हजार पहले थे दोजार डॉलर अब महंगाई चुके ज्यादा हुई है तो कम इंकम की जो रहें जाना एक साल में मारे जो पेटरोल का जो है ना पिछले साल मैं भी चैक कर रहा था मेरा पेटरोल का जो खर्चा होता था हो द्धार टक होता है मंथली, final 25-दोडर में उसमें उबर भी करता थे तो अब उतनी ही चलती है गाड़ी लेकिन खर्चा जो है ना वो टू हंडड़ डॉलर होता है तो क्यूंके गैस उस वक एक साल पहले दो डॉलर की थी अब तीन डॉलर और पचास सेंट की है तो डेट डॉलर का अधाफा हुआ है जिसके बिजासे चीजें भी जो है ना के रे आपने अगर कोई काम बाहर करना है या गाड़ी में ऐसा काम करना है तो जिससे पिर आपके कपड़े जो है ना वो खराब ना हो तो कपड़ों को सेफ करने के लिए होता है जिससे गूर तिंग डॉक्टर भी पहनते हैं तो यह उसी तरह से है इसको पहल लेते ताके मारे अब जो है ना मजीज मैं उसमें एक बिजनस की वीडियो अपलोड करूंगा उसमें जो है मैंने जो टक खरीदा है उसके बारे में आईसा इसा उसको शामिल करेंगे क्योंके अबी प्लैनिंग फेस में फाइनली तौर पर नहीं आया बट सून इट विल बी और उसके हवाल लेकि मुझे जायतर लोग जो देखते हैं वो पाकिस्तान, इंडिया, बंगलादेश, उसके के बाहर से देखते हैं तो तो वो जो है ना उनमें से काफी लोगों के अकसर कुमेंट्स डिफरेंट तरह के आ रहे होते हैं कि हम यहां पे आना चाहते हैं किस वीजा से आना चा उनमें ज्यादा जो कंपनीज अपरोरी की जाप और इन लेफ्ट एक राइब Mm गृप के फिर ट्रकइंड की कंपनीज थी पर फिर पांच कंपनी उसमें इसे हैं जिसमें मैंने ऑुफिशल जॉब की है, काउंटिंग मैंजर की की है, आफिस एड्मिनेस्टेटर की की है, का तो इतनी ज्यादा जोब्स की आफर्स नहीं आती थी जब मेरे पास सीडियल है तो जब मैंने अभी क्या होता है सीवी मेरी जैसे इंडी.com पर पड़ी भी है मैंने कहीं पर एपलाई भी नहीं किया कंपनी खुद तलाश करती है सीवी और खुद फून नमर लेकर कॉल करती है और खुद कहती है इसका हम इदर आकर जोइन करें. यह उसी उत्त होता है जब काम करने वाले बंदे काम हो और कंपनीयों को ज़्यादा जरूरत हो. The main reason is कोई भी यह लेबर का काम होता ना इतना असान नहीं होता और लोगों के पास alternate होते हैं लोग का आजकल घर में बैठके मुक्तलिफ तरीकों से पैसे कमा लेता है वो कहते हमें लेबर करने की जरूरत नहीं है. है तो लेबर ही ना. आप कोई भी इस तरह का काम करें जिस इतनी ज्यादा इस इस में जो है ना आपका पास अगर है लाइसन तो इसकी इतनी ज्यादा डिमांड है. तो खैर मैं उसको अपडेट करता रहूँगा. तो अभी जो है ना मेरे दोस्त काफी कमेंट करके न कहते हैं कि हमने किस वीजा प्याना क्या आना है तो मैंने उनको तो यह कहना था कि गोल बड़ा रखें आपने चाए आप मैंने जोह आना जॉप आना बेहतरी जॉप आना आपको बहतरी नहीं कुछ तक्लीफ उनको है, नि ऑल्ला तक्लीफ उनको दूर करे। तो अब जब अपना गोल ही काम पे रखेंगे तो फिर आपको जो है ना जैसा रब से गुमान करेंगे वैसे होता है आप आप कहें कि मैं बिलफर्जा यहां भी काफी लुकत है 16 साल करूंगा आप कहें कि मैं 16-17 साल में मैं बहतरीन पढ़के अच्छी जॉब पे जाओंगा और यह करूंगा आप बेतरीन का टार्गेट रखेंगे तो कम असकम तो मिली जाएगी अगर आप पढ़ने में जहन नहीं चलता तो आप यह कहें कि मैंने कोई छोटा सा बिजनस करना है कारोबर करना और उसमें मैं यतना पैसा आएगा कि मैं वीजे खरीद लूँगा और मेरे वालदा का करती थी कि अपनी सोच और आपने जो हैना बात बड़ी किया करें बात बड़ी से मुराद है उमीद की बात किया करें आप अल्ल AKA से बड़ी उमीद रखा करें, जैसे हैं उमीद कर गरें, जिना बड़ा गुोल लग faithfulने आप मेहनत उतनी जादा करेंगे, ए जब आपने मेनट करके आपको लृत-लप ने रिजदख कितना वसी कर दिया हो ना जब आपको जहां पर भी बेटे हैं, और जब मैंने यहां पर आना होता था तो मुश्किल लगती थी कि यहां पर आके ठीक है काम अच्छ है मुझे खुदा दाला ने अपने मुलक में इतना करम किया हुआ है जॉब भी है बिजनस भी है ऑनलेन अर्णिंग भी है अल्ला ताला का करम है कमी भी कोई ने हो खर्चा और भी कोई ने है तो सकून भी है थी पर सबसे बड़ी बात है यह दिल का जो टुक्रा होता है जिसम के देंगे यह खुश है यह मुटमई भी है तो जब आपको यह चीजें आप महने से मिल जाएंगी तो फिर आप जो है ना वीजा बास करता होता है लोग सैर करने आते है लेबर करना पिर मुश्किल लगती है यहाँ पर अक्सर मैं आपको बताओ ज्याजतर ना इसमें कोई शक नहीं इन मुलकों में गरीब लोगों को आने का ज्यादा शोक होता है आके काम करने का क्यों कि पैसे के लिए आते हैं जिसके पास पैसा होता है वो काम करने नहीं आते हैं, वो यहां पर पढ़ने आते हैं, बढ़के चले जाते हैं, सेर करने आते हैं, सेर करके चले जाते हैं, क्योंकि यहां की लाइफ जो है ना मैंने आपको बताया कि तीन साल मुझे होने को है, तीन साल में जतनी एफर्ड, ज जशन का इस बादो अब में पूरते हो जय को पो जो है ना किना है नवा कि विय सेी जए आरो अने मुझे को आपको जहां पर लो को पूरते है। तो इस मुलक में आपका रिज़क खैंच के लाता है मैं अब एक वीडियो शेयर करूंगा मैं इमिग्रेशन बंदे से इंटर्वी कर रहा था मुझे खौफ नहीं था और मैं वीजा एकस्पायर होने के एक दिन पहले आया था मेरे था कि यह खतम कर भी दे यह था को जाब थी मेरे पास ना भी करे तो भी कोई मुझा नहीं ठीक था में ग्रीन कार्ड होताँ न है, एक साल के बाद आना होता है तो एक साल से उपर हो जाए तो फिर वो आटोमेटिक एकसपायर हो जाता है मैं एक दिन पहले आया था तो रिज़क खेंच के लाया ना रिज़क लेके आता है इनसान का मेरा जो है ना तो उस वीडियो को शेयर करूँ आपका भी रिज़क है तो उसको आप खुद आ जाएंगे लेकिन बड़त थिंग इस अपने बारे में कभी भी चोटी सोच ना रखें अपने रब से बड़ा गुमान रखें अपने रब से उमीद रखें अपने रब से उमीद रखें उसके बाद खुद पर यकीन करें अगर मुश्किल वक्ट में कोई शेक्स आपके काम आएगा तो वो आप खुद हैं मैं अक्सर कहता हूँ कि मेरा सबसे अच्छा दोस ना मैं खुद हूँ और मैं अपना सबसे बड़ा दुश्मन भी मैं खुद हो सकता हूँ किसी ने क्या मेरा फायदा करना किसी ने का नुक्सान करना तो आप ये सोच सकते हैं कि सबसे अपने जो अपने लिए जो है ना आपने अपने आप पे उमीद रखनी है कि यकीन रखना है पिर अपने अपने आप पे उमीद रखनी है पिर अपने अपने आप पे उमीद रखनी है तो मैं वैसी मैंने का एक वीडियो मैं बना के आप तो से लोड़ा सा शेयर करूँ कोविट की क्या सूरत याल है तो आगे अपडेट करेंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में अलाह आफेस